क्या दोस्तों आपको पता है हाल ही में अल्सेन ओट्टारा किस देश के नए राष्ट्रपति बने? हमारे डीआरडीओ ने पिनाक रॉकेट विकसित किया, लेकिन इसका सफल परीक्षण हाल ही में कहां से किया गया है? और प्रतिवर्ष विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? ऐसे ही 15 बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का यानी कि 6 नवंबर का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है। यह वीडियो क्वालिटी की दृष्टि से सुपर से भी ऊपर है, लास्ट तक देखिएगा और लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना है। और अभी तक आपने हमारी GK 2020 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। हाल ही में अंतर संसदीय संघ यानी कि आईपीयू का नया अध्यक्ष किस देश के सांसद को चुना गया है? पहले तो इस टर्म का आप फुल फॉर्म पढ़िए, आईपीयू, जिसका पूरा नाम है इंटर पार्लियामेंट यूनियन, और इसका नया अध्यक्ष पुर्तगाल के एक सांसद को चुना गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है पुर्तगाल के एक सांसद। और इसका नाम क्या है? तो पुर्तगाल के सांसद ड्यूआर्टे पचेको को 3 वर्ष के कार्यकाल के लिए अंतर संसदीय संघ यानी कि इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का नया अध्यक्ष चुना गया है। और यह आखिर आईपीयू है क्या? यह एक राष्ट्रीय सांसदों का एक वैश्विक संगठन है। जी हां, राष्ट्रीय सांसदों का एक वैश्विक संगठन है आईपीयू, और इसका हेडक्वार्टर कहां पर स्थित है? स्विट्जरलैंड के जिनीवा में। आईपीयू की स्थापना वर्ष 1889 में हुई और वर्तमान में कुल एक सौ उन्नासी देशों की संसद आईपीयू में सदस्य के रूप में शामिल है। कितने देश? एक सौ उन्नासी देश आईपीयू यानी कि इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन में सदस्य के रूप में शामिल है। तो दोस्तों इसी तरह हर क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपके सामने रखता हूं। हमारा यह तरीका आपको अच्छा लगता है लाइक करना मत भूलिएगा। दूसरा क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया गया? प्रतिवर्ष वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे मनाया जाता है 5 नवंबर को। जी हां, कल ही वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे मनाया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है 5 नवंबर। और वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे बोले तो 5 नवंबर को मनाया जाता है। लेकिन विश्व सुनामी जागरूकता दिवस किस उद्देश्य से मनाया जाता है वो भी एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। सुनामी के खतरों से संबंधित मुद्दों के बारे में जागरूकता फैलाने हेतु प्रतिवर्ष यह दिवस मनाया जाता है। और हर साल 5 नवंबर को विश्व सुनामी जागरूकता दिवस मनाने की घोषणा किसने की थी? संयुक्त राष्ट्र महासभा ने दिसंबर 2015 में यह दिवस मनाने की घोषणा की और तब से प्रतिवर्ष मनाया जाता है 5 नवंबर को वर्ल्ड सुनामी अवेयरनेस डे। लेकिन इनसे जुड़े हुए एक और फैक्ट भी आप याद रख लीजिए कि सुनामी आखिर है क्या। तो यहां आप देख सकते हैं, तो समुद्र में ऐसे विशालकाय ऐसे लहरें उठती है, इसे सुनामी कहते हैं। क्या बात है, समुद्री तूफान को जापान में सुनामी कहा जाता है और जापानी भाषा में सु का मतलब है समंदर और नामी का मतलब है लहरें, यानी कि समंदर में जो लहरें उठती है उसे बोलते हैं सुनामी। और किस भाषा का? जापानी भाषा का यह शब्द है। और विश्व सुनामी जागरूकता दिवस किस देश की देन है? तो आंसर आपको पता चल गया, जापान देश की देन है यह विश्व सुनामी जागरूकता दिवस। क्लियर। और संयुक्त राष्ट्र के आपदा जोखिम न्यूनीकरण संयुक्त राष्ट्र की बाकी व्यवस्था के सहयोग से विश्व सुनामी जागरूकता दिवस के पालन की सुविधा प्रदान करता है। और अब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की। हाल ही में अल्सेन ओट्टारा किस देश के राष्ट्रपति बने? दोस्तों, कोई भी देश के राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री नियुक्त होना उस देश के लिए बहुत ही बड़ी बात है। और हाल ही में अल्सेन ओट्टारा आइवरी कोस्ट के नए राष्ट्रपति बने, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है आइवरी कोस्ट। और यहां आप देख सकते हैं, नाम मत भूलिएगा, अल्सेन ओट्टारा किस देश के नए राष्ट्रपति बने? आइवरी कोस्ट के। <clears throat> तो देखो, राष्ट्रपति अल्सेन ओट्टारा ने तीसरा पांच साल का कार्यकाल जीत लिया है, यानी कि तीसरी बार आइवरी कोस्ट के राष्ट्रपति बने हैं, जिसके साथ ही उन्होंने चुनाव में चौरानवे प्रतिशत से अधिक वोट हासिल करके एक इतिहास रच दिया है। कितने? चौरानवे प्रतिशत वोट हासिल किए हैं इस चुनाव में। और 78 वर्षीय ओट्टारा को पहली बार 2010 में राष्ट्रपति पद की दिलाई गई थी, फिर से 2015 में पुनः निर्वाचित हुए थे। इसके अलावा उन्होंने आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। और बात करते हैं यह आइवरी कोस्ट की, तो आप मैप में देखिए, यहां पर है आइवरी कोस्ट। और दोस्तों, हमारे किस महाद्वीप में स्थित है, आप मैप के जरिए यदि आपको आइडिया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। आइवरी कोस्ट के राष्ट्रपति है अल्सेन ओट्टारा, इमेज में आपने देखा। और आइवरी कोस्ट की कैपिटल का नाम है यामोसुक्रो। आइवरी कोस्ट की करेंसी है पश्चिमी अफ्रीकन सी एफ ए फ्रांक। और फ्रांस देश से यह आइवरी कोस्ट स्वतंत्र कब हुआ वो भी याद रख लीजिए, 7 अगस्त 1960 को फ्रांस देश से स्वतंत्र हुआ है आइवरी कोस्ट। चौथा क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रही अग्रणी नदी महाराष्ट्र के किस जिले में बहती है? इमेज में आप देख सकते हैं, इस नदी का नाम है अग्रणी नदी, जिसको हाल ही में दोस्तों फिर से शुरू किया गया है। यानी कि मानव परिश्रम की यह देन है कि जो दोस्तों सूख चुकी थी, सूखने की कगार पर थी, इसे फिर से बहा दिया है। नाम नदी का है अग्रणी नदी और वो महाराष्ट्र के सांगली जिले में स्थित है। किस जिले में? सांगली जिले में। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है सांगली जिला। केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने सांगली के ग्रामवासी संपत राव पवार को अग्रणी नदी को पुनर्जीवित करने के उपायों में योगदान करने के लिए पुरस्कार देने की घोषणा की है। जी हां दोस्तों, एक मानव प्रयास किया गया है संपत राव पवार के द्वारा अग्रणी नदी को पुनर्जीवित करने के उपाय हेतु हमारे केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय ने एक पुरस्कार देने की घोषणा की है। और अग्रणी नदी कीचड़, मिट्टी और झाड़ियों के कारण विलुप्त हो गई थी। हाँ, विलुप्त हो गई थी। और एक क्वेश्चन बन सकता है, अग्रणी नदी कहां से निकलती है? सांगली जिले के खानापुर तहसील में तामखड़ी गांव से निकलती है यह अग्रणी नदी। और अग्रणी किस नदी की एक सहायक नदी है, उपनदी है? कृष्णा नदी की एक सहायक नदी है अग्रणी उपनदी। ओके, और सांगली जिले के पांच तहसीलों के 107 गांवों इस नदी के क्षेत्र में आते हैं। तो यह बहुत ही अच्छी बात आपने सुनी और दोस्तों अच्छा लगता है तो आपके दोस्तों को इस वीडियो की लिंक अभी शेयर कीजिए, क्योंकि एक छोटी सी उम्मीद के साथ मैं आपके सामने कई सारे घंटों की कड़ी मेहनत करता हूं, तो मैं छोटी सी उम्मीद रखूंगा ही। चलिए पांचवा क्वेश्चन, हाल ही में पिनाक रॉकेट का सफलतापूर्वक उड़ान परीक्षण कहां से किया गया? इमेज में देख सकते हैं पिनाक रॉकेट का सफलतापूर्वक परीक्षण, उड़ान परीक्षण किया गया है हाल ही में ओडिशा के चांदीपुर रेंज से। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन डी चांदीपुर। कहां पर? ओडिशा में। तो इनसे जुड़े हुए और भी क्वेश्चन बन सकते हैं। पिनाक रॉकेट को किसने विकसित किया है? रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि defence research and development organisation ने इस पिनाक रॉकेट को विकसित किया है। और सफल परीक्षण कहां से किया गया? ओडिशा में चांदीपुर तट पर स्थित परीक्षण केंद्र से। और परीक्षण के दौरान लगातार छह रॉकेट छोड़े गए। कितने? छह रॉकेट छोड़े गए, जो लक्ष्य का पूरा सफल परीक्षण रहा, लक्ष्य पूरा करने में सफल रहे हैं। और इस रॉकेट के विकास का उद्देश्य क्या है? तो पिनाक श्रेणी का यह दोस्तों अद्यतन संस्करण है, जिसका हाल ही में सफल परीक्षण किया गया। तो पहले विकसित इसी नाम के रॉकेट की क्षमता में बढ़ोतरी करना इसका मुख्य उद्देश्य रहा। और पिनाक एम के वन रॉकेट्स की जगह अब पिनाक रॉकेट का उन्नत वर्जन लेगा, यानी कि इसका जो नया जनरेशन है वो इससे भी सटीक निशाना और कई ज्यादा दूरी तय कर सकता है। छठा क्वेश्चन, नमामि गंगे परियोजना के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? नमामि गंगे परियोजना के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं चाचा चौधरी। जी हां दोस्तों, चाचा चौधरी नमामि गंगे परियोजना के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है चाचा चौधरी। तो प्रतिष्ठित भारतीय सुपर हीरो चाचा चौधरी, जिनका दिमाग कंप्यूटर से भी तेज चलता है, उन्हें अब नमामि गंगे कार्यक्रम के साथ हाथ मिलाया है और वो बन गए हैं इस परियोजना के brand ambassador. India science channel पर नमामि गंगे फिल्म लॉन्च की गई और आपको भी पता है और मैंने क्वेश्चन भी बताया था कि गंगा उत्सव कब मनाया गया और गंगा हमारे भारत देश की राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया है, तो इस नदी के बारे में आपको डिटेल में पता होना चाहिए। कल ही मैंने आपको करंट अफेयर में इसके बारे में बताया था, यदि आपको याद है तो दोस्तों नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए और कल का करंट अफेयर का नहीं देखा है वीडियो तो देख लीजिएगा। दुनिया भर के तीन लाख से भी ज्यादा लोग वर्चुअली इस उत्सव से जुड़े थे और गंगा बेसिन के विभिन्न जिलों में गंगा उत्सव मनाया गया। यानी कि गंगा नदी के तट पर जो भी शहर, जो भी जिले बसे हैं, वहां पर यह गंगा उत्सव मनाया गया। सातवां क्वेश्चन, भारत ने खगोल विज्ञान के क्षेत्र में वैज्ञानिक एवं तकनीकी सहयोग को विकसित करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? भारतीय विज्ञान संस्थान ने हाल ही में स्पेन देश के साथ स्पेन देश के साथ वैज्ञानिक एवं तकनीकी सहयोग को विकसित करने के लिए समझौता किया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है स्पेन देश। तो कौन-कौन से इंस्टीट्यूट ने इसमें समझौता किया? तो भारतीय खगोल भौतिकी की संस्थान बेंगलुरु और स्पेन के इंस्टीट्यूटो डी एस्ट्रोफिजिका डी कानरियास और ग्रांटिकान एस ए स्पेन के बीच खगोल विज्ञान के क्षेत्र में वैज्ञानिक एवं तकनीकी सहयोग को विकसित करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और इस समझौता ज्ञापन के अंतर्गत निम्न गतिविधियों पर ध्यान दिया जाएगा। कौन-कौन सी गतिविधियों पर ध्यान दिया जाएगा? नए वैज्ञानिक परिणाम, नई तकनीकें, वैज्ञानिक संवाद और प्रशिक्षण, इसमें बढ़ोतरी से क्षमता निर्माण, संयुक्त वैज्ञानिक परियोजना इत्यादि पर जोर दिया जाएगा। और जब हमने समझौता किया है स्पेन देश के साथ, तो आप मैप में देखें कि यहां पर यह यूरोपियन कंट्री है स्पेन देश, और स्पेन देश की कैपिटल का नाम है मैड्रिड। स्पेन के सम्राट कौन है? फिलिप छठे। फिलिप छठे स्पेन देश के सम्राट है। तो स्पेन देश के प्रधानमंत्री कौन है? Pedro Sanchez. और स्पेन एक यूरोपियन कंट्री है तो इसकी करेंसी है यूरो।
आठवां क्वेश्चन, हाल ही में केरल में पर्यटक सुविधा केंद्र सुविधा का शुभारंभ किसने किया? केरल राज्य में पर्यटक सुविधा केंद्र नामक एक सुविधा का शुभारंभ किया गया और शुभारंभ किया है हमारे कैबिनेट मंत्रालय के मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है प्रहलाद सिंह पटेल। लेकिन हमारे यह मंत्री किस मंत्रालय के मंत्री है वो भी एक क्वेश्चन बन सकता है। प्रहलाद सिंह पटेल किस मंत्रालय के मंत्री है? हमारे केंद्रीय पर्यटन मंत्री है प्रहलाद सिंह पटेल। और केरल के गुरुवयूर में पर्यटक सुविधा केंद्र का उद्घाटन किस योजना के तहत किया गया है? तो प्रसाद योजना के तहत यहां केरल के गुरुवयूर में पर्यटक सुविधा केंद्र का उद्घाटन किया गया। और श्री प्रहलाद सिंह पटेल ने अंतरराष्ट्रीय मानकों की सुविधाओं के निर्माण के लिए केंद्र सरकार द्वारा जारी बजट द्वारा उचित उपयोग के लिए केरल सरकार की प्रशंसा भी की है। यानी कि बजट में जो मानक तय किए गए थे इसी मानक को अनुसरते हुए केरल ने यह सुविधा उपलब्ध कराई है। नवा क्वेश्चन, वेस्टइंडीज के किस बल्लेबाज ने क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? दोस्तों आईपीएल चल रहा है, लेकिन कल ही मैंने आपको बताया था कि ऑस्ट्रेलियन ऑलराउंडर शेन वॉटसन ने सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की। और अब वेस्टइंडीज के एक ऐसे ही जाने माने खिलाड़ी जिसका नाम है मार्लोन सैमुअल्स। जी हां, मार्लोन सैमुअल्स ने हाल ही में क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है, यहां इमेज में देख सकते हैं, आपने आईपीएल में देखा होगा। और दोस्तों इस चेहरे को कौन नहीं पहचान सकता, जो भी, जो भी कोई क्रिकेट प्रेमी है वो आसानी से इस व्यक्ति को पहचान जाएगा। तो वेस्टइंडीज के बल्लेबाज मार्लोन सैमुअल्स ने अंतरराष्ट्रीय स्तर पर 71 टेस्ट, 207 वनडे और 67 टी ट्वेंटी मैच खेले हैं। उन्होंने इस सभी प्रारूपों में 17 शतकों सहित 11,134 अंतरराष्ट्रीय रन बनाए हैं, यानी कि 10,000 से भी ज्यादा रन बनाए हैं। और इसके अलावा उनके नाम पर एक सौ बावन अंतरराष्ट्रीय विकेट भी है। तो बहुत ही अच्छा करियर है इस सैमुअल्स का। सैमुअल्स ने 2000 में अपना अंतरराष्ट्रीय करियर शुरू किया था। कब? वर्ष 2000 में करियर शुरू किया और उन्होंने अपने करियर के दौरान Delhi Daredevils, Pune Warriors, Melbourne Renegades और पेशावर जालमी सहित दुनिया भर की कई टी ट्वेंटी फ्रेंचाइजियों के लिए उन्होंने क्रिकेट खेली है, लेकिन हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा की है। दसवां क्वेश्चन, हाल ही में प्रसार भारती ने निम्न में से किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? प्रसार भारती ने दोस्तों एजुकेशन से जुड़े एक समझौते को लेकर बाइसेक के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बाइसेक। और बाइसेक की बात करें तो इनका ताल्लुक है गुजरात राज्य से। बाइसेक का पूरा नाम क्या होता है? Bhaskaracharya National Institute for Space Applications and Geo Informatics, जो बाइसेक का पूरा नाम है। और प्रसार भारती ने इनके साथ एक समझौता किया है। कोविड 19 के चलते बहुत से राज्यों में, अभी कोई कोई राज्यों में स्कूल खुल रहे हैं, लेकिन बच्चों को कोविड 19 के बचाने हेतु दोस्तों ऑनलाइन एजुकेशन दी जाती है। और कई ऐसे चैनल्स हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको घर बैठे एजुकेशन दे रहे हैं। तो इनके बारे में एक समझौता हुआ है, बहुत ही अच्छी बात है। भारत के सार्वजनिक प्रसारक प्रसार भारती ने इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के Bhaskaracharya National Institute for Space Applications and Geo Informatics के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। और इसमें हस्ताक्षर के लिए जब समझौता हुआ है दोस्तों, तो बहुत सी ऐसी चैनल है जो आपको फ्री में इस तरह की पढ़ने की सुविधा अवेलेबल करवाती है। तो इस समझौते ज्ञापन के दायरे में इक्यावन डी टी एच शिक्षा टीवी चैनल, जिसमें स्वयं प्रभा, स्वयं प्रभा जो शिक्षा मंत्रालय का 22 चैनलों का एक फ्री ऑफ कॉस्ट समूह है, वो भी देख सकते हैं। एनसीईआरटी के 1 से 12 तक की कक्षाओं के लिए ई विद्या नामक 12 चैनल चलाए जाते हैं। तो वंदे गुजरात के द्वारा, गुजरात सरकार के द्वारा 16 चैनल इसमें शामिल हो गए हैं। तो इसलिए इससे फायदा क्या होगा? इस कदम का उद्देश्य ग्रामीण और दूर दराज के क्षेत्रों सहित हर घर में गुणवत्तापूर्ण शैक्षिक कार्यक्रम सुलभ कराना है। जी हां दोस्तों, ऐसे दूर दराज इलाकों में जहां शिक्षा नहीं पहुंचाई जा सकती, तो वहां गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पहुंचाने हेतु इस तरह का समझौता हुआ। ग्यारहवां क्वेश्चन, नेशनल डिफेंस कॉलेज की स्थापना के हाल ही में कितने साल पूर्ण हुए? दोस्तों नेशनल डिफेंस कॉलेज जिसके बहुत से पदाधिकारियों इस कॉलेज में पढ़े हुए हैं, और डिफेंस कॉलेज नाम है नेशनल डिफेंस कॉलेज, जिसके हाल ही में दोस्तों 60 साल पूर्ण हुए। और 60 साल पूर्ण होने के अवसर पर कौन सा महत्व का उत्सव मनाया जाता है, आपको याद है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए। नेशनल डिफेंस कॉलेज ने हाल ही में अपनी स्थापना के 60 साल पूर्ण किए और इसलिए उन्होंने हाल ही में दोस्तों हीरक महोत्सव मनाया। तो देखो, अपने हीरक जयंती समारोह के तहत नेशनल डिफेंस कॉलेज ने भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा एक दशक आगे विषय पर 5 और 6 नवंबर 2020 को 2 दिवसीय वेबिनार का आयोजन किया गया है। यानी कि आज 6 नवंबर है तो आज ही के दिन यह आयोजन किया गया है। और हमारे देश के रक्षा सचिव कौन है? डॉक्टर अजय कुमार, यहां आप देख सकते हैं अजय कुमार भल्ला। और नेशनल डिफेंस कॉलेज के कमांडेंट कौन है? Air marshal D Chaudhari, image में आप देख सकते हैं। और वर्तमान में सी डी यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि बोले तो बिपिन रावत, दो राज्यपाल, वर्तमान राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, दो चुनाव आयुक्त, तीस सेवा प्रमुख और चौहत्तर विदेशी सेवा अधिकारी, बीस से अधिक राजदूत, चार रक्षा सचिव, पांच विदेश सचिव एनडीसी के पूर्व छात्र है। जी हां दोस्तों, नेशनल डिफेंस कॉलेज के ये सारे छात्र रह चुके हैं जिसने हाल ही अपने साठवां हीरक जयंती उत्सव मनाया। और यहां जब सालों से जुड़े हुए कुछ उत्सव की बात आती है तो कौन से वर्ष पर कौन सा उत्सव मनाया जाता है कोई भी संस्था या पत्रिका द्वारा, वो मैं आपको क्लियर करता हूं। किसी भी संस्था या पत्रिका के लिए रजत जयंती 25 वर्ष पूर्ण होने पर रजत जयंती मनाई जाती है, तो स्वर्ण जयंती 50 वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर मनाई जाती है। हाल ही में जो 60 वर्ष के पूर्ण होने पर हीरक जयंती मनाई गई, प्लेटिनम जयंती 75 वर्ष पर और शताब्दी जयंती 100 वर्ष पूर्ण होने पर यह मनाया जाता है। और यह अपने समय में आप में एक महत्वपूर्ण पड़ाव होता है जो कोई भी संस्था या पत्रिका के लिए काफी महत्वपूर्ण होता है। जिस तरह यहां आपने देखा कि नेशनल डिफेंस कॉलेज ने अपना 60 वर्ष पूर्ण होने पर हीरक जयंती उत्सव मनाया। बारहवां क्वेश्चन, हाल ही में सतीश प्रसाद सिंह का निधन हो गया, वे किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? सतीश प्रसाद सिंह इमेज में आप देख सकते हैं, वो दोस्तों बिहार राज्य के एक पूर्व मुख्यमंत्री थे जिसका हाल ही में निधन हो गया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है बिहार। और बिहार के छठे और सबसे कम समय के लिए मुख्यमंत्री बनने वाले यह व्यक्ति है। तो याद रखो, बिहार के छठे और सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले सतीश प्रसाद सिंह का हाल ही में निधन हो गया। और जन्म 1 जनवरी 1936 को बिहार के खगड़िया जिले के कोरचक्का, जिसे अब सतीश नगर के नाम से जाना जाता है, तो वहां उनका जन्म हुआ सतीश नगर में, लेकिन पहले नाम था कोरचक्का और जन्म हुआ 1 जनवरी 1936 को। और शोषित समाज दल के नेता Satish Prasad Singh Indian National Congress के समर्थन से पांच दिन के लिए पांच दिन के लिए बिहार के छठे और सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री बनने वाले नेता थे। और पांच दिन कब? 28 जनवरी से 1 फरवरी 1968 को वो बिहार के छठे मुख्यमंत्री बने थे, सिर्फ पांच दिन के लिए। वो नाम मत भूलिएगा। तेरहवां क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम समिति ने परमाणु निरस्त्रीकरण पर किसके द्वारा प्रस्तुत दो प्रस्तावों को स्वीकार कर लिया? दोस्तों संयुक्त राष्ट्र महासभा ने हमारे भारत देश के द्वारा दो ऐसे प्रस्ताव प्रस्तुत किए गए जिसका स्वीकार कर लिया है। बहुत ही बड़ी उपलब्धि मिली है भारत देश को यूनाइटेड नेशंस में। संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम समिति ने परमाणु निरस्त्रीकरण पर भारत द्वारा प्रस्तुत दो प्रस्तावों को स्वीकार कर लिया है।
इनका उद्देश्य क्या है? परमाणु दुर्घटनाओं के जोखिम को कम करना और परमाणु हथियारों के उपयोग पर रोक लगाना, यह प्रमुख उद्देश्य है। और हमारा भारत देश हमेशा से शांति का आग्रही रहा है, तो इस मामले में हम हमेशा अव्वल है। इस प्रस्ताव को स्वीकार किया जाना परमाणु निरस्त्रीकरण के लक्ष्य के प्रति भारत की प्रतिबद्धता को दर्शाता है और परमाणु हथियारों के उपयोग के निषेध संबंधी प्रस्ताव का संयुक्त राष्ट्र सभा के सदस्यों के बहुमत द्वारा हाल ही में समर्थन प्राप्त हुआ है। चौदहवां क्वेश्चन, एक तूफान भारी बारिश के साथ मध्य अमेरिका से टकराया, उस तूफान का नाम क्या है? दोस्तों मध्य अमेरिका से एक तूफान टकराया है और इस तूफान का नाम है हरिकेन एट्टा। क्या? हरिकेन एट्टा जो मध्य अमेरिका से टकराया, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है हरिकेन एट्टा। तो देखो 1 नवंबर 2020 को तूफान की श्रेणी 2 यानी कि तूफान की जो कैटेगरी 2 है इसके अंतर्गत आने वाले हरिकेन एट्टा भारी बारिश के साथ मध्य अमेरिका से टकराया। और हरिकेन एट्टा के बारे में मैं आपको कुछ बताना चाहूंगा। तो इस हरिकेन एट्टा की अधिकतम गति कितनी थी? 175 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से यह तूफान टकराया, टकराया है मध्य अमेरिका से। और अटलांटिक हरिकेन मौसम में आने वाले तूफानों में हरिकेन एट्टा 28वां तूफान है और यह पहली बार है जब ग्रीक अक्षर एट्टा का उपयोग एक तूफान के नाम में किया गया है और इसलिए आपको वर्ल्ड जियोग्राफी की दृष्टि से इसके बारे में याद रखना चाहिए। और अटलांटिक हरिकेन मौसम की बात करें तो अटलांटिक हरिकेन मौसम की अवधि 1 जून से 30 नवंबर के मध्य होती है। इस सीजन में अटलांटिक तूफान का अभी भी एक महीना बाकी है जो 30 नवंबर को समाप्त हो रहा है और अब तक 28 ऐसे तूफान आ चुके हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन, प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ पहल किसने शुरू की? बहुत ही अच्छी पहल शुरू की गई है क्योंकि प्लास्टिक प्रदूषण भी कम होगा और कोविड 19 का संक्रमण भी नहीं फैलेगा और इसलिए प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ इस तरह की पहल का शुभारंभ किया है दोस्तों देहरादून नगर निगम ने। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है देहरादून नगर निगम। देहरादून नगर निगम ने कोरोना संक्रमण का फैलाव रोकने और प्लास्टिक कचरे से निपटने के लिए एक नई पहल शुरू की है, प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ। और प्लास्टिक लाओ मास्क ले जाओ पहल के तहत देहरादून नगर निगम द्वारा अब तक प्लास्टिक कचरे के बदले में कुल 5000 मास्क वितरित किए गए हैं। कितने? 5000 मास्क वितरित किए, किए गए हैं और कार्यालय पर जाकर यह मास्क मिल सकता है। और इस पहल से लोगों में प्लास्टिक कचरे के विरुद्ध जागरूकता बढ़ेगी और लोगों को मास्क के उपयोग हेतु भी जागरूक किया जा सकेगा। तो इस तरह की एक बहुत ही अच्छी पहल की गई है देहरादून के नगर निगम के द्वारा।
और अब बात करते हैं लास्ट वीडियो के क्वेश्चन की। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, यूनेस्को ने भारत के किस टाइगर रिजर्व को बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया? मध्य प्रदेश में स्थित पन्ना टाइगर रिजर्व को यूनेस्को ने बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया है। यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर था option B, Panna tiger reserve. और लगभग सभी दोस्तों ने इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया है। और इनमें से कुछ सब्सक्राइबर फ्रेंड के मैं नाम लेना चाहूंगा, वो है सर्जना पटेल, बोयलाल कुमार फ्रॉम बिहार से, गडेश्वरी इंफोटेक, उन्होंने भी इस क्वेश्चन का सही आंसर दिया। आर के दबंग, ओम प्रकाश यादव, दोनों ने सही आंसर लिखा है। वाला संजय, आपका आंसर बिल्कुल सही। परमार अतुल, कल्पेश पटेल, अश्विन कणजरिया, उन्होंने भी जिक्र किया है कि मध्य प्रदेश में पन्ना टाइगर रिजर्व स्थित है, गुजराती में आंसर दिया है। कमलेश डोडिया, आपका भी आंसर बिल्कुल सही। और राजेश कटारा, दर्पण चंदेल, दीवान तड़वी, दीवान तड़वी, अरबाज खान फ्रॉम मध्य प्रदेश में यह टाइगर रिजर्व स्थित है। रेखा नीनामा, विजयकांत मिश्रा, विजयकांत मिश्रा, करमेल पारगी ऑफिशियल, मेर सोनल फ्रॉम साइला से। सभी दोस्तों को सही आंसर देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आज के वीडियो का क्वेश्चन ए रहा स्क्रीन पर। इंडिया फॉर इंडियन नामक प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना किसने की थी? दोस्तों यूं तो आपको लगता होगा कि हिस्ट्री से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, नहीं दोस्तों, इस क्रांतिकारी जिसकी हाल ही में जन्म जयंती मनाई गई और इसीलिए यह क्वेश्चन मैंने सेट किया था। इंडिया फॉर इंडियन नामक प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना किसने की थी? चार क्रांतिकारियों के नाम आपकी स्क्रीन पर और सही आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। आंसर देना मत भूलिएगा। और वीडियो वाकई में अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है तो लाइक कीजिए और आपके दोस्तों को फेसबुक, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के जरिए इस वीडियो की लिंक शेयर करना मत भूलिएगा। बस छोटी सी उम्मीद के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं। फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।